जय श्रीमन नारायण दोस्तों, एक बार आपका फिर से स्वागत करती हूँ mahkar sansar चैनल में। कैसे हैं आप सब? ईश्वर से यही कामना है कि आपके घर की सुख शांति और समृद्धि सदा ही बनी रहे और भगवान का ढेर सारा प्यार और आशीर्वाद आपको मिलता रहे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, घर की इस जगह पर अगर आपको यूं दिख जाए कानखजूरा तो समझ लें कि टल गई कयामत। देता है शुभ और अशुभ दोनों तरीके के संकेत। बारिश के मौसम में अक्सर घरों में कानखजूरा रेंगते हुए दिख जाता है, लेकिन अगर बिना मौसम के घर के अलग अलग स्थानों पर कानखजूरा दिखता है तो ये बहुत तरीके के संकेत देता है और आज इस वीडियो के माध्यम से हम इन्हीं संकेतों के बारे में जानेंगे। देखिए, अक्सर बारिश के मौसम में घरों में कानखजूरा निकलते हुए सभी ने देखे हैं, लेकिन कई बार बिना बारिश के घर के कई हिस्सों में कानखजूरा निकल आता है। वास्तु में ऐसे कानखजूरा दिखने का जो है वो अलग अलग मतलब जो है वो बताए गए हैं। कानखजूरे का यूं अचानक से दिखना सौभाग्य और दुर्भाग्य दोनों का संकेत देता है। वास्तु जानकारों के अगर कहें तो उनके अनुसार कानखजूरे को राहु का प्रतीक माना गया है। जी हाँ, ये राहु का प्रतीक है, ये राहु को दर्शाता है। इसीलिए अगर ये घर में कहीं भी दिख जाए तो इसे मारे ना, बल्कि इसे घर के बाहर फेंक दें। कहते हैं कि कानखजूरा मारने से व्यक्ति की कुंडली में राहु की जो स्थिति है वो बहुत कमज़ोर हो जाती है और उस पर अशुभ प्रभाव पड़ता है। तो चलिए जानते हैं कानखजूरे का किस तरीके से दिखना शुभ और अशुभ होता है। तो ये दोनों चीज़ों को जानने की कोशिश करते हैं कि कब अशुभ होता है और कब शुभ होता है। देखिए, कानखजूरा घर के किसी भी हिस्से में आपको नज़र आ सकता है, लेकिन कुछ जगहें ऐसी होती हैं जहां इनका दिखना वास्तु दोष का संकेत देता है। अगर कानखजूरा घर के फर्श पर रेंगता हुआ दिखाई दे जाए तो समझ लें कि घर में वास्तु दोष है। वहीं अगर इनका किचन में दिख जाए तो ये वास्तु खराब होने का संकेत देता है। ऐसे में इसे उठाकर आपको घर से बाहर फेंक देना चाहिए, बिल्कुल भी मारना नहीं चाहिए। अगर कानखजूरा आपको घर के मुख्य द्वार की दहलीज या फिर शौचालय या फिर सीढ़ियों पर रेंगता हुआ दिख जाए तो ये राहु कमज़ोर होने का संकेत देता है। वहीं अगर सिर पर चढ़ जाए तो इसे राहु कमज़ोर होने का प्रतीक माना जाता है। इसके अलावा ये आने वाले समय में किसी बीमारी से भी ग्रस्त होने का संकेत देता है। तो जब भी आप ऐसा देखें तो कभी भी, जैसा मैंने आपको कहा कि इसको मारे ना, आप इसको सीधा घर से बाहर निकाल दें, कहीं और आप इसको छोड़ करके आ जाएं। ऐसा नहीं है कि कानखजूरा सिर्फ दुर्भाग्य का संकेत देता है, बल्कि ये सौभाग्य का संकेत भी देता है। घर में पूजा घर में कानखजूरे का दिखना सौभाग्य का संकेत है। घर में अचानक से कानखजूरा अगर आपको रेंगते हुए दिखाई हो जाए या फिर वो फिर से गायब हो जाए, दिख जाए या फिर आपको दोबारा से ना दिखे कि कहाँ चला गया है, तो समझ लें कि कोई जो आपका रुका हुआ काम है वो पूरा होने वाला है। वास्तुशास्त्र के अनुसार अगर घर में मरा हुआ कानखजूरा दिखता है तो इसका अर्थ है कि कोई बड़ी विपदा है जो आने वाली थी वो टल गई, वो इस कानखजूरे ने अपने ऊपर ले ली। ये जानकारी यहीं तक ही। उम्मीद है दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इसका लाभ उठाएंगे। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर दें।
चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि समय समय पर आपके पास हमारी नई नई वीडियोस, नई नई जानकारियाँ इसी तरीके से पहुँचती रहें। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय श्रीमन नारायण दोस्तों।